Hello friends, welcome back in KS computer. यहाँ पर मैंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक वेबसाइट खोली हुई है। यहाँ पर देखिए जो छोटी छोटी इमेज आ रही हैं, ये इमेज नहीं आइकन्स हैं। अगर हम इसके अंदर जाते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सभी ऑप्शन के साथ में एक आइकन रखा गया है और यहाँ पर भी देखिए इस स्लाइड को आगे पीछे करने के लिए यहाँ पर आइकन लगाए गए हैं। और अगर हम इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर देखिए नीचे कॉन्टैक्ट अस के लिए यहाँ पर आइकन लगा हुआ है और यहाँ पर इन्वेलप लगा हुआ है और नीचे सोशल वेबसाइट के लिए आइकन्स लगे हुए हैं। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर youtube.com खोलते हैं तो यहाँ पर देखिए एक आइकन आ रहा है। यहाँ पर क्लिक करके हम इस साइड बार को ओपन और क्लोज कर सकते हैं। नीचे होम के लिए आइकन लगा हुआ है और भी नीचे कई सारे आइकन्स यहाँ पर लगे हुए हैं और सभी आइकन पर कोई ना कोई लिंक लगा हुआ है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम आइकन्स को कैसे यूज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने एक बेसिक सा नेविगेशन बार बनाया हुआ है। इधर राइट में मैं कुछ आइकन्स रखने वाला हूँ। इसकी कोडिंग मैंने यहाँ पर कर रखी है, ये आप कोडिंग देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इसकी CSS कर रखी है। वीडियो को पॉज करके आप भी इसकी इस तरीके से कोडिंग कर सकते हैं। अब हम चलते हैं गूगल क्रोम पर और यहाँ पर font awesome की साइट को खोल लेते हैं। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी font awesome की साइट को खोल रखा है। यहाँ पर इसको थोड़ा सा नीचे करेंगे तो यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलेंगे, start for free, get more with pro. अगर आप फ्री आइकन लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और अगर आप पैड आइकन्स लगाना चाहते हैं तो गेट मोर विद प्रो पर जा सकते हैं। तो मैं फ्री आइकन्स यूज करने वाला हूँ तो यहाँ पर क्लिक करूंगा स्टार्ट फॉर फ्री पर। यहाँ पर क्लिक करते ही हमारे पास एक ये पेज खुल जाएगा। अगर आप इसका CDN पाथ यूज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ईमेल डालकर इसका CDN पाथ ले सकते हैं। पहले हम देखेंगे कि हम इसको download करके कैसे यूज कर सकते हैं, उसके बाद हम CDN पाथ भी लगाना सीखेंगे। तो इसको मैं थोड़ा सा नीचे करता हूं तो यहाँ पर देखिए download का ऑप्शन मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक पेज खुल जाएगा। यहाँ पर देखिए इस बटन पर क्लिक करके हम font awesome को download कर सकते हैं। तो मैं font awesome को download नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैंने ऑलरेडी download कर रखा है। तो मैं चलता हूं डाउनलोड्स वाले फोल्डर में और यहाँ से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए इस फाइल को मैं इसको कॉपी करके अपने प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर आ जाऊंगा, जहाँ पर मैंने HTML और CSS file को रखा हुआ है। यहीं पर मैं इसको पेस्ट कर दूंगा और अब मैं इसको राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर लूंगा। मैंने एक्सट्रैक्ट फाइल्स कर दिया और इसको ओके करेंगे तो ये हमारी फाइल एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। यहाँ पर देखिए हमें एक फोल्डर मिला है, हम इसके अंदर जाएंगे, इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमें कई सारी फाइल्स मिल जाती हैं।
इनको मैं यहाँ से कट करके यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए हमें एक CSS फोल्डर मिला है। इसके अंदर हमें कई सारी CSS की फाइल्स मिली हुई हैं। आइकन्स कई सारी कैटेगरी के होते हैं, जैसे रेगुलर, सॉलिड। अगर आप केवल सॉलिड या रेगुलर के ही आइकन्स को यूज करना चाहते हैं तो इनमें से आप किसी पर्टिकुलर फाइल को भी लिंक करवा सकते हैं, लेकिन मुझे सभी आइकन्स को यूज करना है तो इसलिए मैं ऑल फाइल को लिंक करवाऊंगा। ऑल में भी यहाँ पर दो तरीके की फाइल्स हैं, एक है ऑल और दूसरी है ऑल डॉट मिन। तो जो ऑल डॉट मिन वाली फाइल है ये इसका मिनीफाइड वर्जन है, इसमें एक्स्ट्रा स्पेसेस को रिमूव किया गया होता है। ऑल वाली फाइल को ओपन करके हम हम उसकी कोडिंग को पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं, लेकिन ऑल डॉट मिन में एक्स्ट्रा स्पेसेस को रिमूव किया गया होता है। आप किसी भी फाइल को लिंक करवा सकते हैं, दोनों एक ही जैसा काम करेंगी। जो ऑल डॉट मिन है इसका साइज है 58 के बी और ऑल का साइज है 72 के बी। तो मैं अभी ऑल वाली फाइल को अपनी फाइल से लिंक करवाऊंगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर पहले इसको रिनेम कर लेते हैं, कोई छोटा नाम दे देते हैं ताकि हमें पाथ देने में आसानी हो। इसको मैंने नेम दे दिया आइकन्स। अब देखिए हमारी ये फाइल आइकन्स फोल्डर के अंदर, CSS फोल्डर के अंदर इस नेम से है, ऑल के नाम से। तो मैं यहाँ पर आऊँगा अपने इंडेक्स डॉट एच टी एम एल वाली फाइल में और यहाँ पर मैंने जहाँ पर CSS वाली फाइल को लिंक करवा रखा है उसी के नीचे मैं इसको लिंक करवा दूंगा। इसको लिंक करवाने का प्रोसेस बिल्कुल नॉर्मल CSS की फाइल को लिंक करवाने जैसा है। यहाँ पर हम लिखेंगे आइकन और फिर हमारी फाइल है CSS फोल्डर के अंदर और यहाँ पर ऑल डॉट सी एस एस। अब मैंने इसको सेव किया, इसको हम यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं तो देखिए अभी इसमें कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। हमें जो आइकन यूज करना है हमें उस आइकन की टैग यहाँ पर लगानी होगी। अगर आपको टैग्स याद हैं तो आप मैनुअली भी टाइप कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी font awesome की साइट से टैग को कॉपी करूंगा। तो इसके लिए हम font awesome की साइट पर चलेंगे और यहाँ पर आइकन्स पर क्लिक करेंगे। आइकन्स पर क्लिक करते ही हमारे सामने आइकन्स का ये पेज खुल जाएगा। यहाँ से आप जिस कैटेगरी के चाहें उस कैटेगरी के आइकन्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो डार्क आइकन्स हैं ये फ्री आइकन है और जो ग्रे आइकन आ रहे हैं ये पैड आइकन्स हैं। अभी मैं केवल फ्री आइकन्स ही यूज करूंगा। आप यहाँ से कोई भी आइकन सर्च भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर फेसबुक का आइकन लगाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ सर्च करूंगा फेसबुक। फेसबुक के आइकन्स यहाँ पर आ जाएंगे। आपको जो भी आइकन ठीक लगे आप यहाँ से लगा सकते हैं। तो मैं ये वाला आइकन लगाने वाला हूँ, इस पर मैं क्लिक करूंगा। पर जब हम क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करते ही हमारे सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ से हम इस टैग को कॉपी कर लेंगे। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये टैग हमारी कॉपी हो चुकी है। अब हम आएंगे अपने HTML वाली फाइल में और जहाँ पर हमें आइकन रखना है वहाँ पर इसको कॉपी कर देंगे। तो मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ और अब मैं इसको सेव करके देखता हूँ कि ये आइकन आया या नहीं। इसको मैंने यहाँ पर रिफ्रेश किया तो यहाँ पर देखिए ये फेसबुक का आइकन आ चुका है। अब इसी तरीके से और भी मैं आइकन यहाँ पर लगा लेता हूँ। तो इसके लिए मैं चलता हूँ font awesome की साइट पर और यहाँ से इसको बैक करके यहाँ से मैं सर्च कर लेता हूँ ट्विटर। ट्विटर मैंने सर्च किया और यहाँ से मैं ट्विटर पर क्लिक करता हूँ। तो ट्विटर के लिए यहाँ से मैं HTML कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर हम इसको पेस्ट कर देते हैं। फिर हम इसको बैक करते हैं और अब हम यहाँ पर लगाना चाहते हैं यूट्यूब। अब यहाँ से हम यूट्यूब वाले आइकन को कॉपी कर लेते हैं। ये टैग हमारी कॉपी हो गई और अब हम चलते हैं HTML वाली फाइल में और यहाँ पर इसको पेस्ट कर देते हैं। अब एक और आइकन हम लगा लेते हैं। इसको मैंने पीछे किया, इसको मैंने बैक किया और यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ जीमेल। मैं यहाँ से ये वाला इनवलप रख लेता हूँ। इसको मैंने कॉपी किया, ये मैंने कॉपी कर लिया इसको और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब मैंने इसको सेव किया और यहाँ पर चलते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं। तो ये देखिए चारों आइकन्स हमारे यहाँ पर आ चुके हैं। अब हम इसको इधर राइट में सेट करेंगे। तो उसके लिए पहले हम इसको एक डिव में रख लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे डिव डॉट आइकन्स और यहाँ पर चलते हैं स्टाइल डॉट सी एस एस में और यहाँ पर हम आइकन्स लिखते हैं और यहाँ पर लिखते हैं मार्जिन लेफ्ट, मार्जिन लेफ्ट कर देते हैं ऑटो और मार्जिन राइट कर, कर देते हैं हम यहाँ पर 100 पिक्सल। इसको मैंने सेव किया और यहाँ पर हम रिफ्रेश करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आइकन हमारे राइट में आ चुके हैं। अब हम इसका साइज हम थोड़ा सा बड़ा करेंगे और इनके बीच में थोड़ा थोड़ा गैप देंगे और इन पर हम लिंक भी लगाएंगे। तो इनको हम लिंक टैग के अंदर रख देंगे। यहाँ पर मैं मल्टी कर्सर फंक्शनैलिटी को ऑन करते हुए यहाँ पर लिंक टैग लगा लेता हूँ और इन सभी आइकन्स को लिंक टैग के अंदर कर देता हूँ। अब हम चलते हैं स्टाइल डॉट सी एस एस में और यहाँ पर डॉट आइकन्स लिखेंगे और ए लिखेंगे और यहाँ पर फॉन्ट साइज कर देते हैं। इन सभी आइकन्स पर फॉन्ट की प्रॉपर्टी अप्लाई होती है। यहाँ पर मैं फॉन्ट साइज कर देता हूँ 25 पिक्सल, कलर मैं इसका कर देता हूँ वाइट, मार्जिन राइट से कर देता हूँ मैं 10 पिक्सल। मैंने इसको सेव किया और यहाँ पर हम इसको रिफ्रेश करते हैं। तो ये देखिए हमारी प्रॉपर्टी अप्लाई हो चुकी है और इन पर लिंक भी लग चुका है। अब मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि जैसे ही मैं माउस इसके ऊपर होवर करूँ तो इनका कलर चेंज हो जाए। तो उसके लिए हम यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर लिखते हैं dot icons a colon hover और यहाँ पर इनका कलर कर देते हैं ब्लैक। अब मैंने इसको सेव किया और यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं। तो यहाँ पर देखिए माउस में इसके ऊपर लेके जा रहा हूँ तो इनका कलर चेंज हो रहा है। तो इस तरीके से आप आइकन्स को download करके यूज कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि अगर हम इन आइकन्स को download नहीं करना चाहते हैं, इनको CDN पाथ से यूज करना चाहते हैं तो हम कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए पहले हम यहाँ से इनका लिंक हटा देते हैं। अब मैंने इसको सेव किया और रिफ्रेश किया यहाँ से देखिए आइकन्स चले गए। यहाँ पर टैग को लगा ही रहने देते हैं क्योंकि टैग सेम ही होती हैं। अगर आप font awesome की साइट से आइकन्स रखना चाहते हैं तो आप चाहे ऑनलाइन यूज करिए चाहे download करके यूज करिए, उनकी क्लास एक ही रहेगी। तो अब हम चलते हैं font awesome की साइट पर और यहाँ पर हम इसके होम पेज पर जाएंगे और फिर से हम यहाँ पर क्लिक करेंगे स्टार्ट फॉर फ्री। यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी होगी, तो मैं यहाँ पर अपनी ईमेल डाल देता हूँ। ये मैंने अपनी ईमेल डाल दी। अब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे सेंड किट कोड। यहाँ पर क्लिक करते ही हमारी इस ईमेल आईडी पर एक लिंक जाएगा। ये देखिए लिंक पहुंच चुका होगा। अब हम अपनी ईमेल आईडी को खोलते हैं। तो ये मैंने ईमेल आईडी को खोला और यहाँ पर इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए font awesome से एक लिंक हमें मिल चुका है। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे इसको और यहाँ पर क्लिक करेंगे click to confirm your email address. यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने font awesome की साइट का ये ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें पासवर्ड क्रिएट करना होगा। यहाँ पर हम कोई भी पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं और यहाँ पर मैंने पासवर्ड को सेट कर दिया। अब हम यहाँ पर चल के कोई भी नाम दे देते हैं और यहाँ से हम 2020 सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए हमें एक लिंक मिल चुका है। इस लिंक को हमें अपनी हेड टैग में डालना है। हम इसको यहाँ पर क्लिक करके कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर आकर इसके नीचे पेस्ट कर देते हैं। अब मैंने इसको सेव किया और यहाँ पर इसको रिफ्रेश करते हैं। तो ये देखिए हमारे वही आइकन्स यहाँ पर आ चुके हैं। तो इस तरीके से आप इसका CDN पाथ यूज कर सकते हैं। आप यहाँ पर जाएंगे ओपन अकाउंट नेविगेशन पर और यहाँ पर किट में जाके, किट वाले ऑप्शन में जाके आप इसकी किट को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ से न्यू किट क्रिएट कर सकते हैं और अकाउंट डिटेल में जाके अपने अकाउंट की डिटेल को भी मैनेज कर सकते हैं। यहाँ से आप ईमेल चेंज कर सकते हैं, पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और भी डिटेल चेंज कर सकते हैं और यहाँ से आप अपनी किट को मैनेज कर सकते हैं। और आइकन्स पर क्लिक करके आप आइकन्स को भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर आपको फ्री और पैड दोनों ही तरीके के आइकन्स मिल जाते हैं और कोई भी पर्टिकुलर कैटेगरी के अगर आप आइकन्स चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से यूज कर सकते हैं, जैसे एनिमल्स, ऑडियो, अलर्ट और भी कई तरीके की कैटेगरीज यहाँ पर दी गई हैं। अगर आप कंप्यूटर के आइकन्स चाहते हैं तो आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कंप्यूटर, यहाँ पर कंप्यूटर का आइकन आ जाएगा। ये देखिए कंप्यूटर के आइकन्स आ गए हैं। आप यहाँ से कोई भी आइकन यूज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.